दोस्तों आज मैं आपको दुनिया के पांस आपसे शांदर जगर दिखाऊंगा जहां आपको एक बार जरूर जाना चाहिए क्योंकि वहाँ जाने के बाद आप वहाँ बिताया हर एक पल अपनी जिन्दगे में कभी नहीं भूल पाएंगे स्टेरवे टू हेवेन अस्टेलिया में मुझूद ये जगर किसी भी बहादूर इंसान को डरा देने के लिए काफी है जो कि दो पहाडों की चोटियों के बीश मुझूद एक खतनाख सीड़ी है जिस पर से होकर गुजरना कमजोर दिलवाले के बसकी बात नहीं फिर भी कुछ बहादूर लोग इस रोमांच को मैसुस करने के लिए देशविदे से यहां आते हैं आइस केव आइस लैंड में मुझूद ये बर्व क्यो गुफाएं आपको अपने अंदर से बाहर नहीं जाने देगी क्योंकि जब आप इसके अंदर जाओगे तो इसके खुपसुरत दिवारों में खो जाओगे जिन्हें अपने आखों से देखना शांदार एक्स्पिरियंस होगा हाला कि अब ये गुफाएं खेतरे में हैं क्योंकि जिस तरह धर्ती का टेंपरेचर तेजी से बढ़ रहा है उस वज़े से ये पिगलती जा रही है और हो सकता है कि कुछ सालों में ये सिर्फ तस्वीरों में ही देखने को मिलें अगर आप गर्मी के साथ साथ शहर के सोर सरावे से भी परिशान हो तो आपको जिन्दगी में एक बार इस जगह पर जरूर जाना चाहिए जो शहर से काफी दूर पहाडों पर मवजूद रेजॉर्ट है जिसकी डिजाइन भी काफी यूनीक है इसके छट के ट्रांस्परेंट होने की वज़र से इसमें से रात को आसमान में चमकती रोष्णिया दिखाई देती है जिसे आप अपने पूरी लाइफ में कभी नहीं भूल पाओगे अगर आप समूदर की सबसे खतनाक मचली के साथ तैरना चाहते हो तो आपको सौथ अफरीका जाना होगा क्योंकि यहाँ पर लोगों को पिंजरे में बंद करके शार्क मचली के बीच में उतार दिया जाता है जो कि काफी डरावना पल होता है क्योंकि काफी बार शार्क मचली लोगों पर हामला कर देती है जिससे लोग काफी ज़्यादा डर जाते हैं लेकिन आज तक किसी के साथ भी ऐसा करते समय कुछ भी बुरा नहीं हुआ अगर आप धर्ती पर रखते हुए मंगल ग्रह को मैसुस करना चाहते हो तो आपको जॉडन जाना होगा वहाँ पर वडिरन नाम के रगिस्तान में आपको बबल हाउस मिलेगा जिनमें रहने के साथ साथ आप वहाँ के अलग environment को experience भी कर पाओगे और जब आप उस जगह को explore करके बबल हाउस में पहुचोगे तो उसमें आपको हर वो एक चीज मिलेगी जिससे आपको अच्छा लगता हो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना क्यूंकि ये वीडियो बनाने में हमें काफी मेहनत लगी है और सबसे ज़रूरी नीचे दिये गए सब्सक्राइब बटन को दबा कर उसके बगल में दिये गए घंटे बटन को भी ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली हमारी वीडियो से आप अपडेट रह सकें तो मिलता हूँ ऐसे ही एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए टेक केर गुड़ बाई थांकियो